नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kahani Unbox पर। मैं हूं मीशू। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं मुंशी प्रेमचंद की कहानी राष्ट्र का सेवक। आइए सुनते हैं कहानी। राष्ट्र के सेवक ने कहा, देश की मुक्ति का एक ही उपाय है और वह है नीचों के साथ भाईचारे का सलूक, पतितों के साथ बराबरी का बर्ताव। दुनिया में सभी भाई हैं, कोई नीच नहीं, कोई ऊंच नहीं। दुनिया ने जय जयकार की। कितनी विशाल दृष्टि है, कितना भावुक हृदय है। उसकी सुंदर लड़की इंदिरा ने सुना और चिंता के सागर में डूब गई। राष्ट्र के सेवक ने नीची जाति के नौजवान को गले लगाया। दुनिया ने कहा, यह फरिश्ता है, पैगंबर है, राष्ट्र की नैया का खवैया है। इंदिरा ने देखा और उसका चेहरा चमकने लगा। राष्ट्र का सेवक नीची जाति के नौजवान को मंदिर में ले गया, देवता के दर्शन कराए और कहा, हमारा देवता गरीबी में है, जिल्लत में है, पस्ती में है। दुनिया ने कहा, कैसा शुद्ध अंतःकरण का आदमी है, कैसा ज्ञानी है। इंदिरा ने देखा और मुस्कुराई। इंदिरा राष्ट्र के सेवक के पास जाकर बोली, पिताजी मैं मोहन से शादी करना चाहती हूँ। राष्ट्र के सेवक ने प्यार की नज़रों से देखकर पूछा, मोहन कौन है? इंदिरा ने उत्साह भरे स्वर में कहा, मोहन वही नौजवान है जिसे आपने गले लगाया, जिसे आप मंदिर ले गए, जो सच्चा बहादुर और नेक है। राष्ट्र के सेवक ने परले की आंखों से अपनी बेटी की ओर देखा और मुंह फेर लिया। इंदिरा खड़ी रह गई। दोस्तों, इस कहानी का अंत यहीं पर होता है। कहानी आपको कैसी लगी और कहानी में आपको क्या समझ आया, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसी ही बेहतरीन और अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद।